पांच अगस्त को तफ्ता पलट के बाद जो तस्वीर आई थी वो बांगला देश में रहने वाले हिंदूओं की टैंशन बढ़ाने वाली थी तस्वीरों में आपने देखा था किस तरह से हिंदूओं के खिलाब हिंसा की गई उनके साथ मारपीट की गई अत्याचार किया गया यही नहीं हिंदू महिलाओं के साथ रेप तक कर दिया गया भरोसा था कि शायद माहूल शांत हो जाएगा तो सब कुछ ठीक भी हो जाएगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं अब बांगलादेश सरकार के एक और फर्मान ने हिंदूओं के खिलाफ उनकी मैशा को जग जाहिल कर दिया है बांगलादेश में मौहमद युनुस के नेतरत्व वाली सरकार ने तालिपानी फर्मान जारी किया है इसके मुताविक अजान के समय बांगलादेश के हिंदू अब पूजा पाठ नहीं कर सकेंगे अजान और नमास के वक्त हिंदू समुदाए के लोगों पर भजन सुनने और लाउड स्पीकर भजाने पर रोक लगा दी गई है अंतरिम सरकार के ग्रेवामलों के सलाकार और रेटार्ड लेटिनेंट जनरल मोहमद जांगीर आलम चौधरी ने ये फर्मान भी जारी किया है जांगीर आलम को तो पहले से ही भारत विरोधी माना जाता है उनकी सोच हमेशा से हिंदू विरोधी रही है अब ऐसे में इस नई फर्मान ने इक पर फिर से सवाल उठा दिया है कि क्या बांगलादेश अब पाकस्तान और अफगारस्तान की रहा पर चलने लगा है जिस तरह से बांगलादेश में हिंदू के खिलाफ जान बूच कर उन्हें परेशान करने के साजिश हो रही है जंडा चलाए जाने लगा है पहले हिंदूओं पर हमले हुए और अब उन्हें हर तरह से टार्जिट किया जा रहा है मुहमद इरुस की सरकार में हिंदू न महफूज है और ना ही आजाद बांगलादेश में हिंदूओं की आजादी का दमन किया जा रहा है उन्हें अब अपने अनुसार दुर्गा पूजा बनाने का अभी अधिकार नहीं है आजादी नहीं है बांगलादेश में नई सरकार ने एक तालिबानी फर्मान जारी किया है जिसमें हिंदूओं के खिलाफ आदेश अब ये जारी हुआ है कि वे नमाज और अजान के वक्त दुर्गा पूजा की गतिविधिया नहीं कर सकी है नमाज के दौरान न पूजा हो सकती है और ना ही लाउड स्पीकरों पर भजन बजाएजा सकते है बांगला देश में ग्रिव मामले के सलाकार लाटिनन जनरल मौमज आंगीर आलम चौधरी का कहना है कि दौर्गा पूजा समीतियों से नमाज और अजान के वक्त म्यूजिक और साउंड सिस्टम बंद रखने को कहा गया है और ऐसा नहीं करने पर कड़ी कारवाई भी की जाएगे बांगला देश में दौर्गा पूजा हिंदू समाज का सबसे बड़ा धार्मिक त्योवार है बांगला देश हिंदू 9 अक्टुबर से 13 अक्टुबर तक दौर्गा पूजा मनाएंगे ऐसे में जहांगीर आलंग चौधरी ने दावा किया है कि हिंदू समुदाय के लोगों की आवाजाही के कारण दौर्गा पूजा के तोरान कानून विवस्था में बनाए रखने में समस्या आती है बांगलादेश में सत्ता परिवर्तन की बात से अभी तक 300 हिंदू परिवारों और उनके घरों पर हमले हो चुके हैं इसके अलावा चार बड़ी घटनाओं में हिंदू की मॉब लिंचिंग भी हुई है दस से अधेख हिंदू मंदिरों में तोड़ फोड और आज़नी हो चुकी है और उननचास हिंदू अध्यापकों से अलग-अलग स्थानों पर जबरन इस्तिफे लिए गए मतलब हिंदूों के खिलाफ लगातार अत्याचार जारी है पाच अगस्त को बांगलादेश में तकता बलट के बाद हालात बहुत अराज़क हो गए इस अराज़क था के सबसे बड़ी वज़ा हिंदूों के लिए सौफ्ट माने जाने वाले आवामी लीक का सब्ता से हटना है क्योंकि बांगलादेश में आवामी लीक को हिंदूों का समर्थक माना जाता है सबसे ज़ादा हालात खराद ग्राणी ललाकों में देखने को मिले है अराज़क टत्बो ने हिंदूों के मंदरों में हमला किया तोड़ भोड़ की हिंदूयों के साथ हिंसा हिंदू महिला सवाल ये भी है कि अगर बांगलादेश हिंदूस्तान और हिंदू के खिलाफ अगर नफरती एजंडा चलाएगा तो नुकसान उससे ही होगा बांगलादेश के हालाद दिन बदन खराब होते जा रहे हैं सरकार जिस तरह से हिंदू के साथ नफरती एजंडा चला रही है वो बांगलादेश को दूसरे संकट में भी डाल सकता है अगर हालात में जल्द सुधार नहीं हुआ तो इस्थती और बुरी हो जाएगी बात मुल्कों के बटवारे तक पहुंच सकती है अब बांगला देश में हालात बेकाबू है हिंदूों पर अत्याचार बढ़ रहा है हिंदूों के तेवहारों पर पाबंदी लगाई जा रही है हिंदूों के खिलाफ नफरती एजंडा एक नई बगावत को जर्म दे सकता है